Hello and welcome you all. इस video में हम लोग तत्काल reservation ticket ke liye reservation form ko bharna sikhenge. ये फॉर्म Hindi और angreji दोनों में ही होता है, एक तरफ Hindi में होता है और दूसरी तरफ angreji में होता है। इस फॉर्म को आप station जा करके Jahan se ticket Milta hai Usi counter से आप कहेंगे कि मुझे reservation form chahie, तो वो आपको ये फॉर्म De Denge. जो normal reservation ticket ke liye जो फॉर्म lagta hai same form tatkal ticket ke liye bhi lagta hai. आपको सिर्फ सबसे ऊपर आपको तत्काल लिख देना होता है। तत्काल टिकट बुकिंग से संबंधित कुछ ज़रूरी बातें बता दूं। तत्काल टिकट की बुकिंग Yatra से एक दिन पहले की जाती है, यानी अगर आपको 23 तारीख को यात्रा करनी है तो आप 22 तारीख को station जा कर के तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं। और जो बुकिंग का टाइमिंग होता है वो एसी क्लास के लिए, यानी AC first class, second class, third class जो भी है, तो एसी क्लास के लिए जो बुकिंग होता है वो दिन के 10 बजे से शुरू होता है। और नॉन एसी जैसे टू एस और स्लीपर क्लास के लिए बुकिंग दिन के 11 बजे से शुरू होता है। तो अगर आप तत्काल टिकट बुक करना चाहते हैं तो आप station जाएं और सबसे आगे आप लाइन में खड़े होने की कोशिश करें कि सबसे पहले रहें, तो क्योंकि पहले और पहले पाओ का हिसाब होता है, तो अगर आप पहले रहेंगे तो आपको तत्काल टिकट मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो चलिए अब हम लोग फॉर्म को भर लेते हैं। सबसे ऊपर आप यहाँ पे तत्काल लिख लेंगे। उसके बाद से आप यहाँ नीचे आएंगे, यहाँ पे ट्रेन नंबर और नेम का ऑप्शन है। तो अगर आपको ट्रेन नंबर मालूम है तो सिर्फ ट्रेन नंबर डाल देंगे, उससे भी काम चलेगा। आप चाहें तो नाम भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे नेम और नंबर दोनों ही डाल दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको यात्रा का डेट डाल देना है, यानी जिस तारीख को आप यात्रा करने वाले हैं उस तारीख का यहाँ पे डेट डाल देंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि एक दिन पहले तत्काल टिकट बुक किया जाता है। उसके बाद से आप यहाँ किस तरह का टिकट बुक करना चाहते हैं, यानी sleeper, AC first class, AC second class, तो आप जो भी बुक करना चाहते हैं उसे आप यहाँ पे डाल देंगे। जैसे मैं यहाँ पे स्लीपर डाल दे रहा हूँ। यहाँ पर आप जितने सीट या बर्थ बुक कर रहे हैं उसका नंबर डाल देंगे। जैसे मैं यहाँ पे दो बर्थ बुक कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे दो डाल दे रहा हूँ। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन है station फ्रॉम, यानी आप कहाँ से यात्रा करने वाले हैं उस स्टेशन का नाम लिखना है। जैसे मैं गोरखपुर जंक्शन से यात्रा करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पे गोरखपुर जंक्शन डाल दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको उस स्टेशन का नाम लिख देना है जहाँ तक आपको यात्रा करनी है। जैसे मुझे नई दिल्ली तक जानी है तो मैं यहाँ पे नई दिल्ली लिख दे रहा हूँ। उसके बाद से यहाँ देख सकते हैं बोर्डिंग एट, यानी किस स्टेशन से आप ट्रेन पे चढ़ेंगे तो उस स्टेशन का नाम लिखेंगे। जैसे मैं गोरखपुर लिख दे रहा हूँ। वैसे ही रिजर्वेशन अप टू, यानी कहाँ तक रिजर्वेशन करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे नई दिल्ली लिख दे रहा हूँ। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे। यहाँ पर आपको यात्रियों का डिटेल डाल देना है। आप एक फॉर्म से अधिकतम चार लोगों का तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं, यानी एक फॉर्म पे चार लोगों का नाम अधिकतम डाला जा सकता है। तो यहाँ पे आप यात्रियों का पहले नाम डाल देंगे। उसके बाद से आप यहाँ पे इंडियन लिख देंगे, यानी आई बना देंगे। उसके बाद से पुरुष हैं तो एम लिख देंगे और महिला है तो एफ लिख देंगे। उसके बाद से यहाँ पे आप यात्री का एज डाल देंगे।
वैसे ही अगर एक से ज़्यादा यात्री हैं तो उनका डिटेल भी आप नीचे डालते जाएंगे। आप अधिकतम चार यात्रियों का डिटेल यहाँ पे डाल सकते हैं, यानी चार यात्रियों का तत्काल टिकट बुक कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई छोटा बच्चा यात्रा कर रहा है जिसकी उम्र पाँच साल से कम है तो उसका डिटेल आप यहाँ पे डाल देंगे, उस बच्चे का टिकट नहीं लगेगा।
अगर आप रिटर्न टिकट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं ऑप्शन है ऑनवर्ड रिटर्न जर्नी डिटेल्स, तो आपको रिटर्न जर्नी का आपको यहाँ पे डिटेल डाल देना है। यहाँ पे आपको ट्रेन नंबर और नाम लिख देना है।
यहाँ पर यात्रा का डेट डाल देंगे। उसके बाद से क्लास में यानी किस कैटेगरी में आप टिकट लेना चाहते हैं, जैसे स्लीपर एसी, तो यहाँ पे आप लिख देंगे। उसके बाद से आप कहाँ से कहाँ तक यात्रा करने वाले हैं तो उसका डिटेल यहाँ पे डाल देंगे। अगर आप रिटर्न टिकट नहीं ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ जो व्यक्ति रिजर्वेशन करा रहा है वो यहाँ पे नाम लिख देगा, उसके बाद से नीचे यहाँ पे एड्रेस दे देगा। ये काम करना ही करना है, भले आप रिटर्न टिकट लें या नहीं, ये डिटेल आपको दे देनी है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दे देनी है। उसके बाद से आप यहाँ डेट डाल देंगे, आप जिस डेट में टिकट बुक करा रहे हैं वो डेट डालेंगे। उसके बाद से आप चाहें तो टाइम दे देंगे। उसके बाद से फाइनली आपको यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है। और उसके बाद से दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि इसी फॉर्म को आप हिंदी में कैसे भरेंगे। दोस्तों मैंने इस फॉर्म को हिंदी में भर दिया है, आप वीडियो पास करके देख लेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.